वंदे मात्रम दोस्तों आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल यूवान एकेडमी पे आपका स्वागत है आज हम हिस्ट्री का धिर्ग उतर यह प्रस्ण लेके आ हैं जो आपके एक्जाम की दृष्टी कोन से काफी इंपोर्टेंट है यह क्वेश्टन बहुत ज़्यादे इंपोर्टेंट है इस पर भीविया लगा लिजिये आपके 2023 के जो बोड़ एक्जाम होने वाले हैं उसमें या तो पहले सिफ्ट में या दूसरे सिफ्ट में किसी ना किसी सिफ्ट में यह क्वेश्टन जरूर रहने वाला है कुश्चन क्या हैendok वीडियो को लाइक कर देजे चलिये जल्दी सी कुश्चन का आंसर देखते हैं काफी important BVA लगा लेजीए सबसे पखने साइमने अवय क्या आंदोलन उसके बाद लिखना एक साइमने अवय क्या ँजिसके हाएं किसके दोड़ा सब्कूरह आँपोर्टन में और मुरत में श्रून करने में बहुत ना करहिए था साइमन कमिशन एक important factor है सभिनेवगया डौन का इसलिए हम लिखे हैं कि यह एक महत्पूल आंदोलन था जिसे सामन कमिशन के विरोध में शुरू किया गया था सभिनेवगया अंदोलन भारतियर लोगों के मांगों को सविकार करने के लिए ब्रीटी सरकार पर दवाब बनाने है तो असयोग आंदोलन का एक रूप था नेक्स्ट पॉइंट है कि इसकी सुर्बाद 12 मार्च 1930 को गांधी जी के परची दांडी मार्च से स्टार्ट हुई ये भी पूछा जाता है कि दांडी मार्च किसे संबन दिता है नमकर जो था वो भी गांधी जी स परती निदियों के साथ अहमदाबाद के साबर्मती आश्रम से अंदोलन शुरू किये थे कहां से साबर्मती आश्रम से क्लियर हो गया अब इसके कारणों की कावर्णन देखेंगे यहां उपर में लिख देना है सभीने अवग्या आंदोलन के मुख्य कारण निमन लिखित है उसके बाद लिखना है सैमन कमिशन उसके बाद सैमन कमिशन के बारे में लिखना है तो सभी ने अवगिया अंदोलन का सबसे महत्पून कारण क्या था सैमन कमिशन की नियुक्ति मानी जाती है तो सभी ने अवगिया का सबसे महत्पून कारण क्या हो गया सैमन कमिशन हो गय इस आयोगम कितने सदस थे, साथ सदस थे, और साथो की कौन थे, अंग्रेज थे, एक भी भारतिया इसमें सामीन नहीं किया गया, क्लियर हो गया, तो जिसके सभी सदस क्या थे, अंग्रेज थे, भारत में सायमन कमिशन के विरोध का मुख्य कारण, मुख्य कारण कमिशन में एक भी भारतिय को नहीं रखा जाना था यह इसका मुख्य कारण था विरोध का कि इसमें एक भी भारतिय को नहीं रखा साथो का सादस जो था वो क्या था अंग्रेज था भारत में स्वसासन के संबंद में नीर ने विदेशियों दुआरा किया जाना था इसलिए इसका क्या हुआ विरोध हुआ तो किलियर हो गया पहला कारण इसी के कारण सवीने अवग्या अंदोलन स्टार्ट किये महतमा गांदी नेक्स्ट पॉइंट है पूर्ण स्वराज की मांग ये भी काफी important point है सभीने अवेग्या अंदोलन के कारण में तो सभीने अवेग्या अंदोलन का दूसरा महतपूर्ण कारण पूर्ण स्वराज की मांग मानी जाती है 31 दिसंबर 1929 को लाहरोर के रावी नदी के तठपर पंडित जवारलाल नहरू ने पूर्ण स्वराज की मांग का परस्तो रखा था तो कहां पे रखा था तो लाहर के रावी नदी के तठपर और वहां पर क्या करता जंडा तिरंगा फाराय था सबसे पहले तो कब 31 दिसंबर 1929 ये डेट भी याद रखे काफी इंपोर्टेंट है परस्तो रखा तथा और तीरंगे जंडे को फाराते समय कहा था कि जब तक हम अपने देश को आजाद नहीं कर लेंगे तब तक चेन की सांस नहीं लेंगे तो ये दूसरा पॉइंट हो गया नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं तीसरा पॉइंट काफी इंपोर्टेंट है गांधी जी का समझोतावादी रूख तो उसके बार लिखना है कि सबीने आवेग्या अंदोलोन का एक महत्पून कारण गांधी जी का समझोतावादी रूख माना जाता है आंदोलन आरम करने से पुर्व गांधी जी ने लॉर्ड इर्विन के सामने अपनी 11 सुत्री मांग को रखा ये पुछा जाता है कि कान सी मांग रखे, तो 11 सुत्री मांग को रखे, किसके सामन लौड इर्भीन के सामने गांधी जी, लेकिन लोड इर्भीन ने क्या क्या इस पे बिल्कुल भीila नाenk wiya आग इंग्नौर कर दिया, इनमांगों पर कोई धिया नहीं दिया, गांधी जीने बाद दी होकर किया किया सभी ने अब गया अं दोलन का सहरा लिया और इसी के बाद सभी ने अब गया अंदोलन स्टाट कर दिये साइमन कमिशन का बहिसकार करने पर भारत सचीव लौड बरकन हेड ने भारतियों को संविधान बनाने की चुनोती दी कौन चुनोती दी लौड बरकन हेड उससे में क्या थे सचीव थे उसने कहा कि कमिशन का वहिस्कार करना कोई समिजदारी नहीं है क्योंकि भारतिय स्वेंग संविधान नहीं बना सकते हैं ये कौन कहा था बरकन हेट ने कहा था भारतिय कभी संविधान नहीं बना सकता है तो इसी को कॉंग्रेस ने चुनोती समझा और इसका विरोध किया तो कॉंग्रेस ने इसे इस चुनोती को स्विकार कर फरवरी 1928 को पंडित मोतिलाल नहरू की अध्यक्षता में भारतिया संभिधान का अधार निश्चित करने के लिए एक समिती गठन किया किसके अध्यक्षता में मोतिलाल नहरू की अध्यक्षता में फरवरी 1928 को संभिधान का अधार निश्चित करने के लिए एक समिती नियुक्त की गई नहरू रिपोर्ट में डोमीनियल एस्टेटस को पहला लक्ष एवं पूर्ण स्वराज को दुसरा लक्ष गोसित किया गया यह रिपोर्ट स्विकार नहीं हो सेगी यह रिपोर्ट को स्विकार नहीं किया गया कि नहीं इसने अनेक महत्पूर्ण नेड़ने को जन्म दिया संपरदाई ता कि भावना जो अंदर ही अंदर थी अब उभर कर सामने आ गई और क्या क्या मुस्लिम लिंग और हिंदू महासभा ने इसको भड़काने में कोई कसर नहीं छोड़ा उसके बाद क्या हुआ इसको फ आफ कीतोत किया यह च्छहा पुएंट हो गया प Tas.GO गवी कारण लिखने देता है इसलिए आपको पांच याद रखना पांचम हो जाएगा 20 विशव्यापी आर्थिक मंदी ओने क्यों गया इस TOP म Always समें क्या अंडलन का एक महत्पून कारण है तो सबी और गया चाँरभूत कारण 1929-30 इस भी का विश्याप्य आर्थिक मन्दी मानी जाती है यह आर्थिक मन्दी भारत की अर्थ व्यवस्था को पूर्ण रूप से परभावित किया निरियात इसमें खतम हो गया तो भारत का निरियात कम हो भारत का ख़जाना खाली हो रहा था फिर भी अंग्रे जो था भारत से धन का निसकासार या अपने देश में ले जाने के लिए बंद नहीं कर रहा था अनेक कलकार खाने बंद हो गए और अनेक पुंजी पतियों की हालत खराब हो गई किसान वर्ग तो पहले से ही गरीब की मार जहल रहा था पूरे देश का वतावरन सरकार के खिलाप हो गया गांधी जी ने इस अस्थिती को निपटने के लिए सवे ने अब गया अंदोरन का सहरा लिया ठीक है तो इतना लिग दीजेगा आपको फूल में से दिर्गुतर यह मगर पूछा तो बिलकुल आपको जितना भी नमर का पूछेगा उसमें उतना नमर आपको मिलेगा एक बार अच्छे से पढ़ लिजेगा आपको अभी बहुत बड़ा लग रहा होगा लेकिन एक बार पढ़िएगा तो एटोमेंटिक यह छोटा आपको लगने लगेगा काफी आसान भासा में इसलिए अच्छे से पढ़िएगा ठीक है मिलते हैं नेक्ट वीडियो में लाइक कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिएगा सेर कीजिएगा जाहेंद